एक Venn Diagram दिया गया है और ऑप्शंस चार दिए गए हैं। यहाँ पूछा गया है कि कौन से चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन है जो इस Venn Diagram के रिलेशन को सेटिस्फाई करता है। तो ये Venn Diagram ऐसा है कि एक ऊपर है, उसके अंडर एक है, उसके अंडर एक है, यानी तीन है। यानी हमें ऐसा कोई रिलेशन ढूंढना होगा जो इन तीनों को सेटिस्फाई करता हो, यानी एक के लिए एक, एक के लिए एक और दूसरे के लिए एक, ऐसा बन जाए। Boys Artist Brothers, तो ऐसा हम नहीं कर सकते कि सारे Brothers Boys हैं, सारे Boys Brothers हैं, सारे आर्टिस्ट, ये रिलेशन नहीं हो सकता। तो यानी कि हमारा ए ऑप्शन गलत हो गया। Literates Girls Females, literates तो मतलब मेल भी हो सकते हैं, ऐसा तो ज़रूरी नहीं कि Females ही हैं, तो यहाँ से ये भी गलत हो गया। Bats Humans Mammals, तो Mammals में Humans तो आ जाएंगे और Bats आ जाएंगे, लेकिन Bats और ह्यूमन दोनों अलग अलग आएंगे, यानी हमारा ये नहीं बनेगा रिलेशन। तो जब तीन हमारे गलत हो गए तो ऑब्वियसली हमारा डी ही सही होगा, Fathers Males and Sons. ये कैसे होगा, आप यहाँ से देखें, सारे Sons Fathers हैं और सारे Fathers मेल हैं, ऐसा हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये सबसे अप्रोप्रिएट रिलेशन था Fathers मेल और सन के बीच का।